हेलो फ्रेंड्स, मैं हरीश शर्मा Building Sanchalan चैनल से एक बार फिर। फ्रेंड्स, आज मैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर के आया हूं आपके पास, Illumination. जैसा मैंने यहाँ लिखा हुआ है, Illumination मीन्स रोशनी या लाइट। फ्रेंड्स, किस एरिया में कितनी लाइट होनी चाहिए और क्या हमारा भारतीय स्टैंडर्ड है, IS standard भी मैंने लिखा हुआ है 3646। इसके अकॉर्डिंग ऑफिस में कितनी लाइट होनी चाहिए, किचन में कितनी लाइट होनी चाहिए, पैसेजवे में कितनी लाइट होनी चाहिए, जहां हम काम कर रहे हैं वहां कितनी लाइट चाहिए और जहां हम पढ़ रहे हैं वहां कितनी लाइट होनी चाहिए, ये सब IS यानी इंडियन स्टैंडर्ड बना हुआ है 3646। इसके अकॉर्डिंग कहाँ कितनी लाइट होनी चाहिए वो आज मैं बताने वाला हूँ, और कैसे लाइट को मेज़र किया जाता है, किसमें कौन-कौन से उसके यूनिट्स हैं, मेजरिंग यूनिट्स हैं, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। फ्रेंड्स, मेरी वीडियो को देखते रहिए अंत तक। वीडियो करते हैं स्टार्ट। फ्रेंड्स, जैसा मैंने यहाँ लिखा हुआ है Illumination या lux level. Illumination, illumination means होता है रोशनी या लाइट। किसी भी लैंप को जलाने के बाद उससे कितनी रोशनी प्राप्त हो रही है, कितना लाइट हमें दिख रहा है, वो सब Illumination मतलब हमें कभी भी जो हम देखते हैं, अगर लाइट कम होगी तो हमारी आंखों को ज़्यादा जोर पड़ेगा, अगर लाइट ज़्यादा होगी तब भी हमें आंखों में प्रॉब्लम होगी, हमें स्ट्रेन होगा, यानी आंखों से हमें दिक्कत होगी। इसलिए हमें एक परफेक्शन यानी एक स्टैंडर्ड भारतीय मानक संहिता ने बनाया है IS standard, जिसके अनुसार कितनी लाइट हमारी आंखों को किस काम को करने के लिए उचित है, वही सब हम बताने वाले हैं। फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले मैं बात करूंगा, मैंने यहाँ तीन क्वेश्चन लिखे हुए हैं। ल्यूमिनेशन, जैसा मैंने बताया कि रोशनी या लाइट, ये lux, और ये दो मानक में नापी जाती है, Lux level और फुट कैंडल्स और ल्यूमेन, ये तीन चीजें हैं। तो lux क्या है, फुट कैंडल्स क्या है और ल्यूमेन क्या है, आज मैं पहले ये बताना चाहूंगा आपको। फ्रेंड्स, lux क्या है, देखिए, यदि हम वन स्क्वायर मीटर एरिया में, यानी एक मीटर चौड़ा और एक मीटर लंबा एरिया लेते हैं, वन स्क्वायर मीटर एरिया में, वन स्क्वायर मीटर में जितना ल्यूमेन आ रहा है वो Lux level कहलाता है। जैसे यदि एक हज़ार ल्यूमेन एक मीटर बाई एक मीटर एरिया में पड़ रहा है तो उसका जो मानक हुआ वो एक हज़ार lux हुआ। जैसे यानी मान लीजिए कि one metre by one metre, ये वन मीटर और ये वन मीटर, इस एरिए में यदि एक हज़ार ल्यूमेन हैं, लाइट के ल्यूमेन हैं, तो उसे हम एक हज़ार lux कहेंगे। यानी जितने भी lumens पर स्क्वायर मीटर नापे जाते हैं उनको lux कहते हैं। और फुट कैंडल्स की अगर मैं बात करूं तो जितने भी ल्यूमन, ल्यूमेन पर फुट या फीट ठीक है, पर फुट, यानी एक फुट बाई एक फुट में जितने lumens हैं उसको हम फुट कैंडल्स कहते हैं। तो हम सारी बात जो करेंगे अभी LUX level में करेंगे, यानी lux में मैं सारी ये यूनिट्स बताने वाला हूं, मगर मैं इनको लास्ट में ये भी आपको बताऊंगा कि lux को फुट कैंडल्स में कैसे बदला जाता है और कितना होता है। फ्रेंड्स आइए देखते हैं। मैंने यहाँ कुछ स्पेसेज, मुझे जितने भी मैक्सिमम स्पेसेज लगे हैं कि कहाँ कहाँ हम काम करते हैं नॉर्मली घरों में, बिल्डिंग्स में और वर्किंग स्टेशंस पर, मैंने सारे लिखे हुए हैं। देखिए जैसा मैंने लिखा हुआ, सबसे पहले किचन। अब किचन में कोई स्टैंडर्ड तो है नहीं कि 400 एक साथ, तो इसका भारतीय मानक संहिता ने यानी IS standard के अकॉर्डिंग एक फिक्स किया है कि मिनिमम कितना होना चाहिए और मैक्सिमम। फ्रेंड्स मैं इसकी बात करता हूं, देखिए 300 से 500 LUX level होना चाहिए, क्योंकि किचन में हमें रोशनी की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि किचन में हम जब खाना बनाते हैं तो हो सकता है उसमें सारी चीज़ें बारीकी से देखनी पड़ती हैं, तो इसलिए क्लियर होना चाहिए, वो 300 से 500 होता है। यदि मैं बेकरीज़ की बात करूं, जहां पर बेकरी बनती है, जैसे आप बेकरी आप जानते हैं जहां ये बेकरी का आइटम सारे बनते हैं वहीं बेकरी, उसको बेकरी कहते हैं, तो उसमें जो होता है 200 से 300 lux. ये जितनी भी मैं यूनिट्स लिख रहा हूँ ये lux हैं, lux में है सारी। स्टोरेज एरिया की बात करें तो 100 से 150, यानी जहां भी हम इंडस्ट्री में स्टोर यूज करते हैं तो स्टोर की लाइट जब कभी भी हम LUX level से नापते हैं या मेजरिंग यूनिट से नापते हैं तो उसमें 100 के 150 के बीच में होनी चाहिए। यदि 150 से ज़्यादा है तो वो अनयूजफुल है, बेकार में लगी हुई है, और अगर 100 से कम है तो वो हमें परेशान करेगी, उसमें हमें छोटी चीज़ें दिखाई देने में दिक्कत होती है। ठीक है फ्रेंड्स, ये स्टैंडर्ड है। पैसेज, पैसेज में 150 लुमेन lux से और 200 lux के बीच होना चाहिए। कार पार्किंग की बात करूं तो कार पार्किंग में फ्रेंड्स ज़्यादा लाइट की ज़रूरत नहीं होती है, तो IS standard के अकॉर्डिंग 30 से 50 lux होना चाहिए। लेकिन नॉर्मली आप अपनी बिल्डिंग के जो कार पार्किंग एरिया है यानी जो बेसमेंट्स हैं उसमें आपको 50 lux से ज़्यादा ही मिलेगा, क्योंकि नॉर्म वहाँ पर बहुत सारी लाइटें लगी हुई होती हैं और हम 30 से 50 नहीं रखते हैं, उसको 50 से 100 के आसपास मिलेगा, आपको ज़्यादा मिलेगा। मगर IS standard के अकॉर्डिंग 30 से 50 सफिशियंट। सिनेमाज की बात करूं तो सिनेमाज में भी 30 से 50 होती है जब हम उसमें एंट्री करते हैं, और उसके बाद बंद होने के बाद वो 8 से 10 LUX level रह जाता है। जैसे ही वो पर्दे पे पिक्चर आती है प्रोजेक्टर के थ्रू, तो उसके थ्रू जो लाइट आती है उसमें 10 के आसपास रहती है। ठीक है फ्रेंड्स, कैंटीन, कैंटीन की लाइट 150 से 200 के बीच होती है LUX level. लिफ्ट की अगर मैं बात करता हूँ फ्रेंड्स, लिफ्ट सारी बिल्डिंगों में लगी हुई होती है। लिफ्ट में जो लाइट लेवल या LUX level होना चाहिए वो 50 से 100 के बीच होना चाहिए। यानी यदि आपकी लिफ्ट में कैमरे लगे हुए हैं तो उसका LUX level 100 के आसपास रखिए, और अगर कैमरे नहीं है तो 50 सफिशियंट है। ठीक है friends, locker area, locker area में 100 से 150, अगर मैं रिसेप्शन की बात करूं, लोकल एरिया मीन्स जो बैंकों में लोकल एरिया होते हैं या आपके लोकल एरिया हैं जहां हम काम करते हैं इंडस्ट्री में, बाहर निकलते हैं जहां से हम स्टफ अपना सामान जो अपना पर्सनल सामान है लोकर में रख देते हैं, उस एरिया की मैं बात कर रहा हूं, उसमें 100 से 150 लाइट रहनी चाहिए या LUX level होना चाहिए। सारी चीज़ें lux में है। रिसेप्शन, एंट्रेंस, एंट्रेंस जो होता है बिल्डिंग का, किसी भी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट जहां कहीं भी एंट्रेंस है या रिसेप्शन एरिया है तो उसकी लाइट 150 से 200 के बीच lux लेना, LUX level रहना चाहिए। वर्क स्टेशन, वर्क स्टेशन और स्टडी टेबल, यानी जहां हम काम कर रहे हैं। वर्क स्टेशन हमारा मतलब जहां हम कोई भी मैकेनिकल वर्क कर रहे हैं, इलेक्ट्रिकल वर्क कर रहे हैं या स्टडी कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, तो उन पे जो फ्रेंड्स है उनका जो लेवल रहना चाहिए वो 300 से 500 lux रहना चाहिए। फ्रेंड्स स्टडी टेबल का भी 300 से 500 का, यानी घरों में जो बच्चे पढ़ते हैं तो बच्चे पढ़ने के लिए हम LUX level से चेक कर सकते हैं कि उसका जो स्टडी लेवल है 300 से डाउन नहीं होना चाहिए LUX level, और तीन पाँच सौ से ऊपर भी नहीं होना चाहिए, यानी 300 से 500 के बीच में होना चाहिए, वो सफिशियंट है पढ़ने के लिए। इसलिए आप लोगों ने देखा होगा अगर रूम का जो लाइट लेवल कम होता है तो स्टडी टेबल पे एक पोर्टेबल लैंप लगा दिया जाता है जिससे उसका LUX level बढ़ाया जा सके। फ्रेंड्स स्टेयर्स की अगर मैं बात करूं तो स्टेयर्स का LUX level जो है 50 से 150 के बीच होना चाहिए, 50 से 150। ठीक है फ्रेंड्स। लॉबीज, वेटिंग रूम, इनमें लॉबीज और वेटिंग रूम में 150 से 200 होना चाहिए, 150 से 200 lux के बीच में होना चाहिए। रेस्ट रूम, यदि आप रेस्ट रूम यानी rest room means toilet, toilet की बात करते हो या रेस्ट रूम की बात करें तो उसका भी 150 से 200 होना चाहिए। कॉन्फ्रेंस रूम, मीटिंग रूम, यानी जहां हम कॉन्फ्रेंस करते हैं या मीटिंग रूम करते हैं उसका LUX level थोड़ा ज़्यादा रखना चाहिए, रखते हैं हम I S standard के अकॉर्डिंग, और इसका होता है 300 से 400 LUX level होता है। ऑफिसेज में, ऑफिसेज में मैं आपको बता चुका हूं पहले भी 150 से 200 के बीच होता है। लेकिन फ्रेंड्स अब मैं बात करता हूं यदि गर्मी का दिन है, ब्राइट समर डे, यानी सबसे गर्म दिन बहुत ज़्यादा, जिसमें मई जून के महीने में जो कहते हैं, तो उसका जो LUX level कितना होता है गर्मी में वो मैं बताता हूं आपको, एक लाख, एक लाख lux फ्रेंड्स होता है लगभग। Full day light, full day light means सुबह से शाम तक जो लाइट हम मेजर करें पूरे दिन की, तो उसका जो एवरेज आता है वो 10,000 lux आता है फ्रेंड्स। ये अप्रोक्स हैं, ये कम ज़्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन इतना मेजर किया गया कि इतना होता है। ओवरकास्ट डे यानी जब बादल छाए हुए हैं उसमें लाइट में, तो उसका कितना आता है, यदि हमारा पूरा ओवरकास्ट है, हमारा जो आसमान है वो बादलों से घिरा हुआ है, तो उसका आता है नियर अबाउट 100 lux.
फ्रेंड्स, एक मैंने लास्ट लिखा हुआ full full moon light. Full moon light का मतलब हो गया कि हमारा जो चंद्रमा चंद्रमा है जिस दिन पूरा है, यानी हम कहते हैं पूर्णमासी के दिन, पूर्णमासी के दिन जो लाइट नाइट में अगर हम लाइट चेक करेंगे तो उसका आता है one lux, sorry one lux. Friends, ये स्टैंडर्ड है। अब हम कहीं भी जहाँ कहीं भी हम काम कर रहे हैं तो अपना LUX level हम चेक कर सकते हैं। दूसरा, अब मैं बात करता हूं lux कैसे मेजरिंग कैसे करते हैं। मेजरिंग करने से पहले फ्रेंड्स, कभी भी हम LUX level को ये जहां हम काम करें उस जगह देखें। मान लो स्टडी टेबल की बात करें तो स्टडी टेबल पे बंदा जो टेबल होती है टेबल पर बैठ कर करता है, तो हम अपने LUX level को टेबल पर रखें तब मेजर करें। या अगर हमें लिविंग रूम या किसी कॉन्फ्रेंस रूम या मीटिंग रूम का करना है तो अगर उसमें टेबल पड़ी हुई है तो टेबल पर रखकर LUX level को चेक कीजिए कि कितना लेवल है। अगर कुछ भी नहीं है उसमें तो आप उस लेवल को नीचे से तीन फुट रखिए, लगभग तीन फुट ज़मीन से तीन फुट की हाइट पर चेक कीजिए। अच्छा, चेक करने का तरीका क्या है फ्रेंड्स? सबसे पहले आप एम्बियंट लाइट चेक कीजिए कितनी है। एम्बियंट लाइट चेक करने का क्या है, अगर कोई कमरा है नॉर्मली है तो उसमें सारी लाइट बंद कर दीजिए और बंद करने के बाद आप लाइट चेक कीजिए LUX level से ऑन करके कि कितना है, वो बताएगा आपको कितना है। उसके बाद लाइट ऑन कीजिए और लाइट ऑन करके चेक कीजिए कि कितना है। ठीक है फ्रेंड्स, किसी भी कमरे का LUX level चेक करने के लिए उसके चारों कोनों और बीच में पाँच यूनिट लीजिए, फिर उसका एवरेज निकालिए कि हर जगह पे LUX level या लाइट उसकी जो रोशनी है वो बराबर है। फ्रेंड्स, इस तरीके से ना पड़ता है। लास्ट चीज़ मैं इसमें बताता हूँ कि ज़्यादातर यूनिट्स, ज़्यादातर जो मेजरिंग यूनिट्स हैं, जो भी हम नापते हैं कहीं पे LUX level, वो lux में ही नापते हैं। तो lux से अगर आपको कोई पूछता है कि फुट कैंडल्स क्या होता है या फुट कैंडल्स में कैसे परिवर्तित करते हैं, तो फ्रेंड्स सीधा सा है, फुट कैंडल्स में आप उसको 10 कम कर दीजिए। यानी अगर मैं इसकी बात करूं किचन की कि किचन 300 से 500 lux है, अगर मैं इसको बोलूंगा फुट कैंडल्स में बताओ तो ये 30 से 50 हो जाएगा। सिंपल फॉर्मूला है फ्रेंड्स, 10 गुना कम होता है 30 से 50। ठीक है, क्योंकि मीटर और स्क्वायर मीटर और स्क्वायर फुट में लगभग 10 का डिफरेंस रहता है। उसी हिसाब से LUX level को भी एग्जैक्ट 10 कम कर देते हैं, यानी 30 से 50 फुट कैंडल्स और 300 से 500 अगर मैं इसको करता हूं तो ये lux है। क्या है फ्रेंड्स? lux में है। मैंने इसीलिए यहाँ LUX level लिखा हुआ है, ये सारी चीजें lux में है। फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you friends.